मेनली जो अब Backlog चालू होगा आपका, कई सारे बच्चे थे जिन्हें अपन कंसीडर, तो आप ये समझो कि अगर किसी बच्चे ने पहले दूसरे चैप्टर में अगर Backlog कर लिया है, that means he is not very serious from very first day. किसी कारणवश उसने ये बैच ले लिया है या कोई भी बैच ले लिया है, इसलिए उसका Backlog हो गया है। ठीक है, क्योंकि स्टार्टिंग में तो आप मोटिवेटेड रहते हो ना कि यार नहीं मुझे तैयारी करनी है, I have to do something in my life, और इस साल मैं अपने आप को बदल के रहूँगा। तो बेटा जिस बच्चे ने पहले ही दो चैप्टर, जैसे कई बच्चे कहते हैं कि सर मेरा बेसिक मैथ्स का Backlog हो गया, मैं क्या करूँ। अब बेटा इसका कोई इलाज नहीं है, इसका कोई इलाज ही नहीं है। आपने पहले ही चैप्टर का Backlog कर दिया, that means जब से ये बैच स्टार्ट हुआ तभी से आप सीरियस नहीं थे ना। तो अभी तक मैं ये मान के चलता हूँ कि हमारा काइनेमेटिक्स वाला part including basic maths and vector ये हो गया है। ये एक बेस की तरह काम करता है। किसकी तरह काम करता है? एक बिल्डिंग होती है ना, तो बिल्डिंग में सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है? बेस। तो अभी तक हमने जो चीजें पढ़ी थी बेटा, that is working as a base. ठीक है, अब, अब जो Backlog होगा ना, that is due to some reason. ठीक है, पहला वाला जो Backlog होता है ना बेटा, जो बेसिक मैथ्स से लेकर के, बेसिक मैथ्स से लेकर के कॉमा वेक्टर से लेकर के काइनेमेटिक्स तक होता है, ये इसलिए क्योंकि बच्चा not serious होता है, सीरियस ही नहीं है वो अभी तक अपने जीवन में इतना ही, उसे अभी तक अपना गोल ही नहीं पता रहता है कि यार मुझे एक्चुअल में ये करना भी है या नहीं करना है, या फिर वो कॉलेज ढूँढने लगता है या किसी ना किसी प्रकार की और कोई बातों में आ जाता है। पहला ये रहता है, क्लियर है कि नहीं है? दूसरा जो आ जाता है बेटा, ध्यान से सुनो, दूसरा जो आ जाता है बेटा वो अब से शुरू होगा, ध्यान से सुनना। अब, अब जो बेटा जो चैप्टर आने वाले हैं आपके पास, that is NLM, WP, centre of mass और रोटेशन। बेटा ये दोनों चैप्टर एक साथ कनेक्टेड है और ये दोनों चैप्टर एक साथ कनेक्टेड है। मतलब अगर अभी तक किसी बच्चे का Backlog हो चुका है, वो यहाँ से वैसे तो न्यू जर्नी अपनी शुरू कर सकता है, और जिसका Backlog नहीं है तो इससे बढ़िया बात हो ही नहीं सकती है। एटलीस्ट आप अपनी क्लास को लेकर के सीरियस हो। मैंने बताया कि आपका सिलेक्शन आपकी क्लास अटेंड करने से नहीं होगा, आपका सिलेक्शन आपके रिवीजन से होगा कि आप पढ़ी हुई चीज दोबारा से कितनी बार पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे बेटा अब जो Backlog होगा ये वाले पार्ट पे, ये because of laziness है।
ये जो Backlog आएगा ना, ये आलस की वजह से आएगा, क्योंकि आलस की वजह से आएगा। बेटा अभी आप किस मंथ में हो? अगस्त को अपन हटा ही देते हैं, सितंबर। आप ये समझ लीजिए सिर्फ बेटा सितंबर जब एंड हो रहा होगा ना, तो आपकी ये पूरी यूनिट खत्म हो चुकी होगी। तो अब मैं आपको चाहूंगा कि बेटा अगर आपके अंदर से थोड़ी सी भी लेजीनेस है, मतलब और कोई कारण नहीं है, इसके बाद वाला Backlog जो होता है ना, इसके बाद वाला Backlog जो होता है, या इसके बाद जितने भी Backlog होंगे ना, वो सिर्फ फियर की वजह से होंगे कि सर अब मुझे डर लग रहा है, मैं क्या करूं, ठीक है। इसके बाद जो Backlog होता है वो सिर्फ यूट्यूब की वजह से होता है कि सर मेरा ये चैप्टर Backlog में कम, मेरा रेगुलर क्लास नहीं करी है, अब मैं इसको कैसे कंप्लीट करूं। एक दिन में, एक दिन में NEET क्रैक, वो ये वाली स्ट्रैटेजीज की वजह से होता है। ये वाली स्ट्रैटेजीज की वजह से इसके बाद का जितना भी Backlog होगा फ्रॉम अक्टूबर टिल जनवरी, आप यही कहोगे कि सर मैंने अभी तक कोई तैयारी नहीं करी है, अब कैसे तैयारी की जाए। तो बेटा ये जो मंथ चलने वाला है ना अपना सितंबर एंड तक, इसमें आप बस ये याद रखना कि हमें किससे दूर रहना है बेटा, लेजीनेस से दूर रहना है। जो क्लास आ रही है, जितने बजे आ रही है, जैसी आ रही है, वो हमें पूरी तरीके से कंप्लीट करनी है without even a single lecture of Backlog. समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है बेटा, जल्दी से ये बताइए। और एक्चुअल में ऐसा होता है, कभी आप ऑब्जर्व करना कि हाँ यार पहले वाला जो हुआ होगा जिन भी बच्चों का, वो अभी तक या तो टीचर नहीं ढूंढ पाए कि यार हमें यही समझ में नहीं आ रहा है कि हम किस टीचर से पढ़े, या तो बैच समझ में नहीं आ रहा है कौन सा बैच ले, ठीक है, बाकी किसी कंट्रोवर्सी में इन्वॉल्व हो गए, NEET निकल नहीं रहा है। ध्यान से सुनना, इनके आ रहे नंबर 150, 720 में से इनके नंबर आ रहे हैं 200। और अब ये मैसेज में लंबा लंबा क्या लिखते हैं कि सर ये जो NEET का स्कैम चल रहा है और जो कोलकाता का केस है, अब इसके वजह से मुझे तैयारी में डर लग रहा है कि मैं करूं या ना करूं। अरे तुम्हारे नंबर ही 120 150 आ रहे हैं, तुम्हारा तो बीएससी में नहीं होने वाला है, तुम्हारा तो कायदे से बीएससी में नहीं होने वाला है, तुम कहां NEET और इधर उधर की बातें कर रहे हो। पहले आप उस सिचुएशन पे तो पहुंच जाओ, पहले आप उस सिचुएशन पे तो पहुंच जाओ कि यार जब वो चीजें आपको इफेक्ट करने लगे, तुम्हारे टोटल नंबर आ रहे हैं 120, कई बच्चे जिनके नेगेटिव आ रहे हैं, कई हैं जिनकी सिंगल डिजिट में नंबर आ रहे हैं, वो कह रहे हैं कि सर मुझे डर लग रहा है। बेटा पहले आपका जो मेन उद्देश्य है बाकी चीजों से हट करके, that is only पढ़ाई। अभी आपको बस यही करना है। मुझे बस इतनी चीजें बतानी थी बेटा।